नमस्कार, मैं Prof. Saroj Vyas आज आपके लिए शिक्षक दिवस के उपलक्ष्य में एक विशेष व्याख्यान श्रृंखला के की पर चर्चा करने के लिए उपस्थित हुई हूँ। शिक्षक दिवस जैसा कि आप सभी जानते हैं 5 सितंबर को मनाया जाता है। आपके साथ शिक्षा दिवस के उपलक्ष्य में एक विशेष चर्चा करना चाहते हैं। शिक्षक शिक्षक शब्द जहाँ हमारे मन मस्तिष्क में आता है, वहाँ डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी की स्मृति, उनकी छवि, उनका व्यक्तित्व, उनका कृतित्व सब हमारे समक्ष आ जाता है। और आज की चर्चा का जो विषय है वो कहीं ना कहीं उसका श्रेय, उनकी देन डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी को जाता है। मैं उन्हें नमन करती हूँ, प्रणाम करती हूँ। और अब हम चर्चा करते हैं शिक्षक दिवस के ऊपर। शिक्षक शिक्षक गुरु, जिसे शास्त्रों में कहा गया है कि उसका स्थान ईश्वर से भी ऊपर है। तो हम सबसे पहले एक प्रार्थना के तहत गुरु को नमन करते हैं। गुरुर् ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वर, गुरुर् साक्षात परब्रह्मा तस्मै श्री गुरुवे नमः। अर्थात गुरु ही ब्रह्मा है, गुरु ही विष्णु है, गुरु ही शिव है तथा गुरुदेव ही साक्षात स्वरूप आदि ब्रह्मा है। हम उन्हीं गुरुदेव को नमन करते हैं, गुरु की स्तुति करते हैं। इसी आ, के चर्चा में मैं एक और श्लोक आपके सामने रख रही हूँ, जिसे ध्यानपूर्वक समझने की और आत्मसात करने की आवश्यकता है। ध्यानम मूलम गुरुर्मूर्ति, पूजा मलम गुरुर्पदम, मंत्रमूलम गुरुर्वाक्यम, मोक्षमूलम गुरो कृपा। अर्थात ध्यान का आधार गुरु की मूर्त है, पूजा का आधार गुरु के श्री चरण है, गुरुदेव के श्रीमुख से निकले हुए वचन मंत्र का आधार है तथा गुरु की कृपा ही मोक्ष का द्वार है। इस प्रार्थना में इस श्लोक को ध्यानपूर्वक आत्मसात करने की आवश्यकता है। ध्यान का आधार गुरु की मूर्त है, यानी जब ध्यान का आधार, हम ध्यान लगाते हैं, एकाग्र होते हैं किसी भी किसी भी एक क्षेत्र में, विषय में, ज्ञान के लिए, आध्यात्म के लिए, किसी भी प्रकार के जो हमारे उद्देश्य हैं उनमें जब हम ध्यान लगाते हैं तो उसका आधार गुरु की मूर्त है। यानी प्रत्येक व्यक्ति गुरु से, यहाँ गुरु जो शब्द है उसको हम संक्षिप्त रूप से नहीं ले सकते। गुरु का मतलब केवल अध्यापन कराने वाला, विधिवत आपको केवल विद्यालयों में शिक्षा देने वाला गुरु ही नहीं है। गुरु जिसके द्वारा आपने ज्ञान प्राप्त करा, गुरु जिसके द्वारा आपने सीखा। तो सबसे प्रथम तो हमारी गुरु हमारी माँ होती है। तो गुरु जो है, जिस भी किसी व्यक्ति के व्यक्तित्व से, उसके कृतित्व से, उसके जीवन मूल्यों से और प्रत्यक्ष और परोक्ष रूप से हमने यदि किसी को भी अपना आदर्श स्वीकार किया है तो उसका जो ध्यान है वो ध्यान लगाते हैं तो उसकी छवि हमारे मन मस्तिष्क में विराजमान होती है। पूजा का आधार गुरु के श्री चरण है। हम जब पूजा करते हैं तो एक तरह से जो ईश्वर है वो भी गुरु है, क्योंकि हमारी उनमें आस्था है। गुरु में आस्था होना, गुरु पर विश्वास होना, गुरु के प्रति निष्ठा होना, ये सबसे बड़ी बात है। तो पूजा का आधार भी गुरु के श्री चरण है। गुरुदेव के श्री मुख से निकले हुए वचन मंत्र का आधार है। मंत्र पुराणों में, उपनिषदों में, शास्त्रों में कहा गया है कि मंत्र जो है उनमें इतनी शक्ति है कि वो वातावरण की शुद्धति और सारे अमंगल को मंगल में परिवर्तित कर देते हैं। तो जो हमारे गुरुदेव के मुख से निकले हुए वचन मंत्र का आधार है, यानी गुरु ने जो अपने ज्ञान से, अपने अनुभव से, अपने मुखारविंद से जो शब्द, जो उपदेश हमें दिए हैं वो मंत्रों का आधार है। तथा गुरु की कृपा ही मोक्ष का द्वार है। यहाँ मोक्ष को भी हमें संक्षिप्त अर्थ में नहीं लेना चाहिए। सामान्यतः हम मोक्ष का मतलब लेते हैं कि मृत्यु उपरांत जो आत्मा को, जीवात्मा से आत्मा मुक्त हो जाती है उसे मोक्ष कहा जाता है। लेकिन मोक्ष का मतलब यहाँ पे यदि हम अध्ययन अध्यापन के रूप में मोक्ष का आ, मतलब लेते हैं तो मोक्ष का मतलब होता है कि आप अपने उद्देश्यों की प्राप्ति करके और आपका जो एक उद्देश्य है, लक्ष्य है, उसको प्राप्त कर लिया, वो भी एक तरह से मोक्ष है। यानी अज्ञानता से मुक्ति मिलना भी एक मोक्ष है। जैसे द्रोणाचार्य के निर्देश पर और अर्जुन ने जो उनको मछली की आंख को भेदना था तो उनका लक्ष्य केवल मछली की आंख था और वो मोक्ष यानी उन्होंने अपना वो प्राप्त कर लिया। अज्ञानता से ज्ञान की ओर जाना, अपने लक्ष्य को प्राप्त कर लेना, अपने उद्देश्य को प्राप्त कर लेना, शिक्षा के क्षेत्र में मोक्ष यदि हम इसे समझें तो कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी। वैसे तो किसी एक दिन और एक तिथि को शिक्षक के नाम किया जाना कदापि उचित नहीं होगा, क्योंकि शिक्षा जो है वो मनुष्य का, व्यक्ति का, बालक का सर्वांगीण विकास है और सर्वांगीण विकास के साथ साथ जन्म से लेकर मृत्यु पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है। तो किसी एक दिन और एक तिथि को केवल शिक्षक के लिए समर्पित करना उचित नहीं है। तथापि एक आयोजन है, उसके उपलक्ष्य में हमने एक तिथि निर्धारित, एक दिन निर्धारित कर रखा है जब हम पूरी तरह से पूरा संसार, पूरा विश्व और पूरा देश जो भी राष्ट्र है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर किसी एक तिथि और एक दिनांक को गुरु को समर्पित किया गया है। माँ प्रथम गुरु है और माँ के ऋण से उऋण होने का विधान तो शास्त्रों में भी नहीं है। कहा गया है कि पिता के ऋण से उऋण जब पुत्र की उत्पत्ति हो जाती है तो मनुष्य पिता के ऋण से उत्पन्न उऋण हो जाता है, लेकिन माँ के ऋण से उऋण होने का विधान कहीं भी नहीं दिया गया है। तो शास्त्रों में वर्णित है कि भागीरथ अपने पूर्वजों के मोक्ष के लिए पुण्य सलीला, पाप मोचनी पवित्र गंगा नदी को धरती पर लाए थे। उसी प्रकार से शिक्षक भी अपने ज्ञान, अपने अनुभव और पुरुषार्थ से शिक्षार्थी को अज्ञान से ज्ञान की ओर और अंधकार से प्रकाश की ओर लाने का परिश्रम आजीवन करते रहते हैं। तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि गुरु का जो गुरु के लिए एक तिथि और एक विधि को यदि हम कहें तो वो उसे हम ये नहीं कह सकते कि वो हमारी एक निर्धारित तिथि या विधि है। तो एक दिन नहीं है, लेकिन संपूर्ण जीवन शिक्षक को समर्पित है। अंतर्राष्ट्रीय और राष्ट्रीय स्तर पर विभिन्न क्षेत्रों में विशेष योगदान देने वाले महान पुरुषों के प्रति कृतज्ञता ज्ञापन के लिए तथा विशिष्ट तिथि जिसका संबंध इतिहास की महत्वपूर्ण घटनाओं से जुड़ा हो को वर्तमान में जीवंत करने के लिए वर्ष में एक दिन निर्धारित किया गया है और वो है हमारा शिक्षक दिवस के लिए। वैसे तो संसार के देशों में अलग-अलग तिथियों और किसी एक तिथि को उस विशेष व्यक्ति, प्राणी, पदार्थ और विशिष्ट ऐतिहासिक घटना को याद करने तथा उसके सम्मान हेतु उत्सव के रूप में मनाया जाता है। और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर शिक्षक दिवस का आयोजन कब और कैसे प्रारंभ हुआ, ये जान लेना भी बहुत जरूरी है, इसलिए हम आज इस पर भी चर्चा कर रहे हैं। पेरिस में 5 अक्टूबर 1966, 5 अक्टूबर 1966 में टीचिंग ऑफ फ्रीडम संधि पर हस्ताक्षर हुए। इस संधि का उद्देश्य दुनिया के शिक्षकों के अधिकारों, कर्तव्यों, नियुक्ति, रोजगार, स्वतंत्रता तथा सम्मान आदि की सिफारिशें करना था।
बाद में वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे, नाइनटीन नाइन्टी फोर से यूनेस्को एवं संयुक्त राष्ट्र संघ के तत्वाधान में 5 अक्टूबर, फिफ्थ अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय शिक्षक दिवस के रूप में मनाया जाने लगा। इस प्रकार से दुनिया के लगभग 100 से अधिक देशों में शिक्षक दिवस का आयोजन अलग-अलग तिथियों को किया जाता है। विश्व पटल की यदि हम बात करें तो अंतर्राष्ट्रीय शिक्षक दिवस का आयोजन फिफ्थ अक्टूबर को किया जाता है और वर्तमान तथा भावी पीढ़ी को, अर्थात विशेष रूप से यदि मैं कहूँ तो विद्यार्थियों को इसके मनाए जाने का कारण विस्तार से समझने की नितांत आवश्यकता है। भारत में 5 सितंबर, फिफ्थ सितंबर को शिक्षक दिवस मनाया जाता है। भारत में शिक्षक दिवस। भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति 1952 से 1962 तक तथा द्वितीय राष्ट्रपति रहे डॉक्टर राधाकृष्ण सर्वपल्ली जी के जन्मदिन 5 सितंबर को भारत में शिक्षक दिवस के रूप में मनाया जाता है। उनका जन्म 1888, 1888 को तमिलनाडु के तिरुमनी गांव में एक ब्राह्मण परिवार में हुआ था। बचपन से ही राधाकृष्णन जी पुस्तकें पढ़ने के शौकीन थे, यानी वो पढ़ने लिखने में उनकी बहुत रुचि थी और वो विभिन्न प्रकार की पुस्तकों का अध्ययन अध्यापन करते रहते थे। राधाकृष्णन जी स्वामी विवेकानंद जी से काफी प्रभावित थे। डॉक्टर राधाकृष्णन ने अपने लेखों तथा अपने भाषणों के माध्यम से विश्व को भारतीय दर्शन शास्त्र से परिचित कराया। सन 1909 यानी 1909 में 21 वर्ष की उम्र में डॉक्टर राधाकृष्णन ने मद्रास प्रेसिडेंसी कॉलेज में कनिष्ठ व्याख्याता, कनिष्ठ यानी जिसे आज की, आज या वर्तमान में या हम बोलचाल की भाषा में जिसे असिस्टेंट प्रोफेसर कहते हैं, वहाँ पे उन्होंने कनिष्ठ व्याख्याता के तौर पर दर्शन शास्त्र पढ़ाना प्रारंभ किया। डॉक्टर राधाकृष्णन ने अपने जीवन के 40 वर्ष एक शिक्षक के रूप में व्यतीत किए। वह एक आदर्श शिक्षक के साथ-साथ भारतीय संस्कृति के ज्ञाता थे, महान शिक्षाविद थे, महान दार्शनिक थे, दर्शन शास्त्र के अध्यापक थे, एक महान व्यक्ता, वक्ता थे एवं हिंदू विचारक भी थे। उनका जो शिक्षण प्रशिक्षण था और उस समय शिक्षण प्रशिक्षण के दौरान उनके अध्ययन अध्यापन में बहुत रुचि थी और जब उनकी इस रुचि या उनकी इस कर्मठता, उनकी लगन, उनके पैशन, शिक्षण के प्रति उनके जुनून और उनके आदर्श व्यक्तित्व, आदर्श शिक्षक के व्यक्तित्व के को देखते हुए और उनको बहुत ही स्नेह रखने वाले, उनके प्रति सम्मान रखने वाले, उनके प्रति आदर भाव रखने वाले उनके मित्रों एवं विद्यार्थियों ने एक बार उनसे आग्रह किया कि वह उन्हें अपना जन्मदिन मनाने की अनुमति दे। राधा कृष्ण जी ने विनम्रता से उनका निवेदन स्वीकार कर लिया, लेकिन साथ ही साथ उन्होंने एक शर्त रखी और उनकी शर्त ये थी कि उनका जन्मदिन शिक्षक रूप के दिवस में मनाया जाए। यदि मैं डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी के शब्दों में कहना चाहूँ तो उन्होंने कहा था, मेरा जन्मदिन अलग से मनाने की अपेक्षा यह मेरे लिए गर्व की बात होगी यदि 5 सितंबर को शिक्षक रूप के दिवस में मनाया जाता है। यानी वो चाहते थे, उनकी इच्छा थी, उनकी अभिलाषा थी, उनकी आकांक्षा थी कि उनके जन्मदिन को यदि उन्हें सम्मान देना चाहते हैं और उनके जन्मदिन पर जन्म दिवस पर हम आयोजन करना चाहते हैं तो उसे उनके जन्मदिन की अपेक्षा शिक्षक दिवस के रूप में मनाया जाए और उस दिन विश्व के के साथ साथ भारत जो है, यानी विशेष रूप से भारत के जो शिक्षा के क्षेत्र से जुड़े हुए शिक्षक हैं उनको सम्मान दिया जाए और उनके शिष्य उनके प्रति अपनी कृतज्ञता ज्ञापित करें। इस प्रकार से 5 सितंबर का दिन शिक्षकों के सम्मान हेतु समर्पित किया गया। शिक्षक का स्थान। अब हम बात करते हैं कि शिक्षक का शिक्षा में, समाज में, राष्ट्र में और अंतर्राष्ट्रीय मंच पर शिक्षक का स्थान क्या है। और जब हम शिक्षक की बात करते हैं तो किसी भी साधारण और खास व्यक्ति को कबीरदास जी का जो दोहा है वो सबसे पहले स्मरण उसका हो आता है। कबीरदास जी कहते हैं, गुरु गोविंद दोहू खड़े, कांके लागू पाए, बलिहारी गुरु आपने गोविंद दियो बताए। अर्थात गुरु और गोविंद, एक बार कबीरदास जी कहते हैं कि उनका ये अनुभव है, या कबीरदास जी ने गुरु और भगवान और शिष्य के उस पर ये दोहा लिखा है कि गुरु गोविंद दोहू खड़े, कांके लागू पाए, बलिहारी गुरु आपने गोविंद दियो बताए। गुरु और गोविंद अर्थात भगवान और शिक्षक गुरु एक साथ खड़े थे। ऐसे में शिष्य प्रथम प्रणाम किसे करे, उसे प्रथम प्रणाम किसे करना चाहिए? क्योंकि दो लोग हैं तो प्रणाम, प्रणाम का मतलब आज की वर्तमान वर्तमान पद्धति से नहीं है कि विद्यार्थियों ने कह दिया hi ma'am, hi sir, good morning, good afternoon, ये कह दिया। नहीं, प्रणाम का मतलब है कि आप दंडवत उन्हें प्रणाम कर रहे हैं, उनके चरण स्पर्श कर रहे हैं, झुक करके अपने घुटनों को झुका करके उन्हें अभिवादन कर रहे हैं। ये हमारी सनातन संस्कृति रही है कि प्रणाम जब हम किसी को करते हैं तो दोनों हाथ जोड़ करके घुटनों को झुका नीचे रख करके और उनके चरण को स्पर्श करते हैं। वो प्रणाम एक तरह से स्वीकार उस भारतीय संस्कृति और सनातन संस्कृति में प्रणाम इस प्रकार से किया जाता है। तो गुरु और गोविंद, गुरु और भगवान दोनों एक साथ खड़े हैं, तो शिष्य को प्रथम प्रणाम किसे करना चाहिए या वो किसे करे प्रथम प्रणाम? शिष्य के मन में दुविधा है कि वो किसे पहले करे, भगवान को करे या गुरु को करे। ऐसे में गुरु के श्री चरणों में शीश झुकाना प्रथम उत्तम है। क्यों? क्योंकि उनकी कृपा से ही गोविंद के दर्शन का सौभाग्य प्राप्त होता है। कहने का तात्पर्य यह है कि ईश्वर की प्राप्ति या परमार्थ या आनंद या सत्यम शिवम की अनुभूति या आध्यात्म या जो भी भक्ति है, उसका मार्ग गुरु के ज्ञान से होता हुआ जाता है। गुरु ही वो है जो कच्ची मिट्टी को पैरों से रोंद करके और तैयार करके उसको और वो पात्र बनाता है। वैसे ही गुरु अपने अनुभव और ज्ञान से अंधकार से प्रकाश में शिष्य को लेके आता है। तो जब वो प्रकाश में आएगा, जब वो अज्ञानी से ज्ञानी बनेगा, तो उस समय प्रभु के दर्शन यानी सत्यम शिवम सुंदरम को जानने की क्षमता, आध्यात्म, परमार्थ या गुरु यानी ईश्वर के अनुभूति का जो क्षमता है वो गुरु के द्वारा होती हुई आती। इसलिए गुरु को प्रथम प्रणाम करना उचित है, ऐसा कविदा कबीरदास जी ने अपने दोहे में कहा है, क्योंकि गुरु के कारण ही हम ईश्वर के दर्शन कर पाते हैं, ईश्वर की अनुभूति कर पाते हैं, ईश्वर के अस्तित्व को महसूस कर पाते हैं। लेकिन पुनः पुनः मैं आपको एक चीज का स्मरण करवाना चाहती हूँ कि गुरु से हमारा केवल संकुचित अर्थ, केवल पुस्तकीय ज्ञान देने वाला शिक्षक कदापि नहीं है। फिर दूसरा दोहे में कबीरदास जी ने बहुत ही सुंदर तरीके से गुरु की महिमा का वर्णन किया है और इसको मैं आपके साथ बांटे बिना नहीं रह सकती। गुरु बिन ज्ञान न उपजे, गुरु बिन मिले न मोक्ष, गुरु बिन लखे न सत्य को, गुरु बिन मिटे न दोष। गुरु के बिना ज्ञान प्राप्ति संभव नहीं है। जब तक गुरु की कृपा नहीं होती है तब तक मनुष्य अज्ञान रूपी अंधकार में भटकता हुआ सांसारिक बंधनों में जकड़ा रहता है। अर्थात मोक्ष रूपी मार्ग गुरु ही दिखाता है। गुरु से ही सत्य असत्य, उचित अनुचित का भेद का ज्ञान हमें प्राप्त होता है। ये मैंने आपको अर्थात इसका सरलार्थ करके बताया है कि गुरु ही है जिसके कारण ही, जिसकी शिक्षा दीक्षा, जिसके अनुभव से ही हमें ज्ञान की प्राप्ति होती है। गुरु ही है जो हमें मोक्ष के द्वार तक ले जाता है। गुरु ही है जिसके से हम सत्य को जान सकते हैं और गुरु ही है जो हमारे दोषों को मिटाता है। अर्थात हम सत्य असत्य, उचित अनुचित, सही गलत, सांसारिक जो बंधन है और हमारा जो मन भटकता है उससे हम बाहर निकल पाते हैं। तो इस प्रकार से कबीरदास जी ने बहुत ही सुंदर अपने दोहों में और गुरु की स्तुति करी है। कबीरदास जी ने आगे भी कहा है और उन्होंने कहा है, गुरु पारस को अंतरो जानत है सब संत। गुरु पारस को अंतरो जानत है सब संत, वह लोहा कंचन करे ये करिले है महंत। गुरु और पारस, पारस एक पत्थर होता है कि गुरु और पारस के अंतर को सभी ज्ञानी पुरुष जानते हैं। पारस पत्थर, पारस मणि, आप जैसे भी जो जिस इसको समझना चाहें वो है। गुरु और पारस के अंतर को सभी ज्ञानी पुरुष, यानी जो भी सब बुद्धिमान पुरुष है, बुद्धिमान जो मनुष्य है, बुद्धिमान जो प्राणी है, वो सब उसके अंतर को जानते हैं। पारस मणि के विषय में प्रसिद्ध है कि उसके स्पर्श से लोहा सोना बन जाता है। ठीक वैसे ही गुरु भी गुण एवं ज्ञान में ढालकर अपने शिष्य को अपने समकक्ष महान बना लेता है। ये कुछ गुरु जो आ, गुरु के ज्ञान के लिए कही गई आ, आ, हमारी कबीरदास जी ने कहा, ये दोहे दोहे मैंने आपके समक्ष प्रस्तुत किए हैं, आपके साथ इन पे विचार विमर्श करे हैं और इन्हें केवल सुनने या पढ़ने तक गुरु के प्रति कृतज्ञता ज्ञापित नहीं होगी। जो इन दोहों में बहुत ही गहराई से गुरु के व्यक्तित्व की, कृतित्व की छवि रखी गई है, उसे समझने की आवश्यकता है और उसे स्वीकार करने की आवश्यकता है। कुछ पंक्तियां हैं जो इस में मैं आपके साथ चर्चा करना चाहूँगी और उन पंक्तियों में गुरु जो है वो किस प्रकार से अध्यापक, अध्यापक यानी शिक्षक, गुरु की तुलना जो है वो कुंभकार से करी गई है, मिट्टी के बर्तन बनाने वाले से करी गई है। और उसमें जो माटी है यानी शिष्य है, क्योंकि हम शिक्षक दिवस मना रहे हैं तो शिष्यों की तरफ से भी कुछ होना चाहिए, तो जो शिष्य है वो पुकार कर रहा है, सुनिए इसको। माटी कहे कुम्हार से मुझको कोई आकार दो, माटी कहे कुम्हार से मुझको कोई आकार दो, करके लथपथ चरणों से चलित चक्र का वार दो, करके लथपथ चरणों से चलित चक्र का वार दो, बनू मैं घट ऐसा, बनू मैं घट ऐसा, कि अपने संग दूजों की शीतलता, कि अपने संग दूं दूजों को शीतलता, अपनी प्यास बुझा करके, अपनी प्यास बुझा करके औरों को शीतल करूं, औरों को शीतल करूं। माटी कहे कुम्हार से मुझको कोई आकार दो, करके चरणों से लथपथ चलित चक्र का वार दो, चलित चक्र का वार दो। और इन्हीं इन्हीं शब्दों के साथ मैं इस मैं अपनी वाणी को विराम देती हूँ और हम आगे फिर चर्चा करेंगे। नमस्कार।